Hey guys, welcome back to my channel. Friends, आज मैं लेके आई हूँ गुजराती रेसिपी। तो हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादातर बनता है dhokli. तो dhokli की रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, बिल्कुल गुजरात गुजराती तरीके से। वैसे मैं गुजराती हूँ तो हमारे यहाँ पे ये बनता रहता है, इसी वजह से आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। लेकिन इसमें एक मेन प्रोसेस ये है कि मैंने ये दाल से नहीं बनाई है, जो तुअर की दाल आती है उससे नहीं बनाई है, सूखी जो ड्राई तुअर आती है, जो पूरा आखा जो दाना आता है उससे हमने ये रेसिपी बनाई है। क्योंकि हमारे गुजरात में तुअर दाल की भी dhokli बनती है और जो आखा तुअर आता है, ड्राई तुअर आता है, उसकी भी dhokli बनती है। तो इसकी रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे हमने लिया है एक बड़ी सी कढ़ाई लेंगे हम और फोर से फाइव टेबल स्पून इसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल। उसके बाद इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और थोड़ी सी राई डालेंगे तड़का के लिए। तड़का हमारे यहाँ पे ख़ास होता है, मतलब बंद करते ही है तड़का। तो इसमें हम डालेंगे दो हरी मिर्च, ये ऑप्शनल है, अगर आप तीखा खाना पसंद करते हो तो डाल सकते हो। इसके बाद हम डालेंगे थोड़े से करी लीव्स और फिर हम इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े से बड़ा प्याज था उसे कट कर लिया है बारीक बारीक, तो इसके हम इसको हम इसमें ऐड करेंगे। पहले हम जो तुवेर है उसकी सब्ज़ी बनाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको तुवेर की सब्ज़ी बनाना नहीं आता है तभी भी ये रेसिपी भी आप इसमें ही देख लोगे। और फिर इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है जिसको मैंने बारीकली कट कर लिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी इसे हमें पकाना है। तो अब इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून धनिया, धनिया का जो आता है, धनिया ग्रीन धनिया जो आता है, कोरिएंडर लीव्स, वो अदरक लहसुन एंड मिर्ची की पेस्ट मैंने ऐड की है। और सभी चीज़ों को अभी हमें सौटे करना है, लगभग एक मिनट तक इसे सौटे करना है, टमाटर जब तक हमारा अच्छे से पक ना जाए। ढक के हम इसे पका लेंगे। दूसरी तरफ हम आटा लगाएंगे। तो उसमें मैंने मसाले लिए हैं हाफ टेबल स्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून जितना गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर मैंने डाला, ज़्यादा डाला है। और वन फोर्थ टेबल स्पून जितनी अदरक लहसुन एंड मिर्ची की पेस्ट ऐड की है। नमक डालेंगे वन टेबल स्पून जितना और फिर इसमें डालेंगे ऑयल। तो ऑयल हम इसमें डालेंगे टू से थ्री टेबल स्पून जितना, क्योंकि इसे इसमें हमें आटा लगाना है। तो इन सभी चीज़ों जो मसाले को मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा क्योंकि ये जो dhokli है एक ही रेसिपी है और इसमें ना दो तरह के मसाले जाते हैं दोनों तरफ से। तो अभी हमारे जो आ, मसाले हैं वो सौटे हो गए हैं। जो टमाटर की प्योर टमाटर हमने डाला था तो उसमें भी हम मसाले डाल देंगे। जो भी मसाले मैं डाल रही हूँ वो आपको स्क्रीन पे लिखा लिख के दे दूँगी ताकि आपको आइडिया है कितने कितने मसाले डालने हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, जब आप इस सब्जी में मसाला डालते हो तो आधा सब्जी में मसाला डालना है और आधा हम जो आटा लगाते हो उसमें मसाला डालना है, ताकि आपको आइडिया रहे कि आपने सब्जी में मसाला डाला है और आपकी जो रोटी इसमें जाएगी उसमें भी मसाला डलता है। इसी वजह से इसमें क्वांटिटी थोड़ी सी कम मैंने ऐड की है जब तड़का लगाएँगे उसमें। अब इसमें मैंने सूखी जो तुवेर आती है उसको मैंने भिगो कर रखा था और उसको मैंने बॉयल कर लिया है। दो से तीन विसल आ जाए तब तक इसे बॉयल कर लिया अच्छी तरह से। तो इसको इसमें मिक्स कर लेंगे और सिर्फ दो मिनट तक इसे हमें पकाना है मसाले के साथ, ताकि जो ये तुवेर है वो मसाला सोख ले, मतलब उसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा उभर के आए। तो अब इसको भी हम ढक के दो मिनट तक सौटे कर लेंगे मीडियम आंच पे। अब हम आटा लगा लेंगे। तो सारा मसाला हमने रेडी कर लिया है। तो इसमें हम आटा डालेंगे। तो डेढ़ कप जितना मैंने आटा इसमें लगाया है, थोड़ा सा मैं आटा ना इसमें ज़्यादा लगा लेती हूँ ताकि जो इसका मसाले की जो रोटी आती है ना वो अचार के साथ हम खा सके। तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा आटा लिया है। आप वन कप आटा ले सकते हो इसमें। सभी जो मसाले हैं उसको आटे में इस तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमें इसका ठीक डो बनाना है, रोटी जैसा डो नहीं बनाना है। जब हम पूड़ी बनाते हैं ना उसका जो ठीक डो बनाते हैं थोड़ा, तो इस टाइप का इसमें डो हमें लगाना है। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा, ज़्यादा पानी ना हो जाए इसमें। अब मसाले हम देख लेते हैं। तो हमारा मसाला जो है तुवेर वाला वो बहुत ही अच्छे से सौटे हो गया है। तो अब इसमें हमें पानी डालना है। जो तुवेर मैंने बॉयल की थी ना उसका जो पानी बचा था उसको मैंने रखा है, तो उसको इसमें ऐड करेंगे। तो वो वन ग्लास जितना पानी था तो उसको इसमें पहले ऐड कर देंगे। उसके बाद इसमें और दो से तीन ग्लास हम पानी ऐड करेंगे। इसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा लेनी है। तीन ग्लास मैंने यहाँ पे पानी इसमें ऐड किया है और फिर इसको बॉयल होने देंगे। Dhokli है तो वो जो है वो पोरिंग कस पोरिंग कंसिस्टेंसी की होती है, मतलब कि पतली होती है जिसे खाने में मज़ा आता है। तो ग्रेवी थोड़ी होती है ना वो थोड़ी ठीक होने के लिए हमने यहाँ पे तुवेर की सब्ज़ी जैसे बनाया है। उसके बाद इसमें पानी डालना होता है। फ्रेंड्स, हमारे गुजरात में ना वीक में एक बार dhokli बनती है, चाहे वो तुवेर दाल की हो या फिर तुवेर की हो। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे हमारे आटे के ऊपर और फिर इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। हमारा आटा अच्छे से गूँथा होना चाहिए। तो अब इसकी हम रोटियां बनाएंगे। पहले हम देख लेते हैं हमारा जो पानी डाला है उसमें उबाल आ गया है। तो इसमें हम डालेंगे इमली का पानी। तो मैंने यहाँ पे वन कप इमली का पानी मतलब पानी ऐड किया है। तो उसमें थोड़ी सी इमली मैंने भिगो के रखी थी वन कप पानी में, तो उसको ऐड कर लेंगे और फिर हम गुड़ डालेंगे। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून गुड़ डाल रही हूँ और थोड़ी सी इमली का पल्प डाल डाला है मैंने। मतलब कि जो इमली का पानी है ना वो पानी सिंपल पानी लेना है, उसमें थोड़ी सी इमली भिगो के रखनी है और फिर उस पानी को इसमें ऐड करना है। इमली जो है उससे निकाल के फेंक देना है और पानी जो बचता है उसको इसमें ऐड करना है। अगर आपको खट्टा मीठा खाना पसंद है तो आप इसमें ऐड कर सकते हो, बाकी बिल्कुल ये ऑप्शनल है। आप इसको आ, मतलब आप उसको मत डालो तो भी आपको तीखा खाना पसंद है तो आप तीखी dhokli बना सकते हो। हमारे यहाँ पे थोड़ा मीठा खाते हैं मतलब कि ये जो dhokli है उसमें थोड़ा सा गुड़ का मीठापन और इमली का खट्टापन आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। हम हम रोटियाँ बेल लेंगे तो इसमें ना पतली पतली रोटियाँ बनानी होती है तो मैं यहाँ पे बड़ी सी रोटी बना रही हूँ। ये हमारी रोटी आप देख सकते हो एकदम पतली सी बन गई है। इसके बाद इसको इस तरह से कट कर लेंगे। आप मन चाहे शेप में इसे कट कर सकते हो, बड़ी भी रख सक रख सकते हो, छोटी भी रख सकते हो। आप आप पे डिपेंड है आप कैसी खाना पसंद करते हो। ज़्यादा पतली होती है तो उसको ना पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तुरंत ये dhokli बन के रेडी हो जाती है। इसी वजह से मैं पतली ही रखती हूँ। अभी इसमें पानी में उबाल आ गया है तो तुरंत ही इसमें हम dhokli जो रोटी कट करके रखी है उसे डाल देंगे। फ्रेंड यहाँ पे मैंने इस इसमें तीन ग्लास पानी डाले हैं और सात रोटी मैं इसमें बना के डालूँगी। टोटल सात रोटी बनाऊँगी पतली पतली इस तरह से और इसमें ऐड कर दूँगी। इस तरह से एक एक करके ऐड करना है तो ये ना चिपकेगी नहीं और अच्छे से अलग अलग निकलेगी जब आप खाते हो तब। ये बहुत ही ऑथेंटिक तरीका है हमारे यहाँ पे dhokli बनाने का। इसी तरह से हम dal dhokli भी बनाते हैं। अगर आपको आपको उसका ही वीडियो भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिएगा तो मैं आपके लिए dal dhokli का वीडियो भी शेयर कर दूँगी, क्योंकि वो हमारे यहाँ पर बनती ही रहती है। तो इस तरह से हम सारी रोटी आप बेल लेंगे। तो मैं यहाँ पर सेवन रोटी बेल रही हूँ और फिर इस तरह से कट करके इसको ऐड कर देंगे हम पानी में। और फिर इसको आधे घंटे के लिए हमें मीडियम आंच पे पकाना है बहुत ही अच्छे से। जब तक हमारी जो ये रोटी है वो अच्छे से पक जाए तब तक इसको हमें पकाना है। तो फ्रेंड्स ये जो रेसिपी है मैंने बनाई है वो तीन पर्सन के लिए, थ्री पर्सन के लिए परफेक्ट है। अगर आप ज़्यादा खाते हो तो दो पर्सन के लिए परफेक्ट है। तो मैंने यहाँ पे तीन ग्लास पानी लिया था और थोड़ा सा जो इमली का पल्प था उसका वन कप पानी था, तो उसके अकॉर्डिंग आप पानी ले सकते हो। आपके घर में कितने पर्सन है उसके हिसाब से आप इसको बना सकते हो। तो इसमें थिकनेस आने लगी है। दस मिनट के बाद आप चेक कर लेना, क्योंकि ये ना नीचे से थोड़ा चिपक जाता है इसी वजह। तो चम्मच की हेल्प से इस तरह से इसे घुमा लीजिएगा एक बार और फिर से मीडियम आंच पे इसे पकाने के लिए रख देना लगभग पाँच मिनट तक। पंद्रह से बीस मिनट में ये dhokli बन के रेडी हो जाती है। इसमें थिकनेस आ जाती है। आप देख सकते हो इसमें थिकनेस आना स्टार्ट हो गया है, थोड़ा सा गाढ़ापन आना स्टार्ट हो गया है। ज़्यादा इसे गाढ़ा नहीं करना है। तो तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो इसमें हम ग्रीन हरे हरे धनिया के पत्ते और थोड़ा सा आ, मैंने यहाँ पे लहसुन के पत्ते भी डाले हैं। तो जो उसका उसका ना उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो हमारा रेडी है, हमारी dhokli बन के रेडी हो गई है। बिल्कुल गुजराती स्टाइल dhokli बनाई है आज मैंने। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आप हर एक स्टाइल में dhokli बना सकते हो, dal dhokli भी बना सकते हो इसी तरह से। बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही हेल्दी होती है। I hope आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर से करिएगा।